Hello friends, welcome back MK KNOWLEDGE GROUP में आप सभी का पुनः स्वागत है। आज इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि जो इंस्पेक्टर का एग्ज़ाम का फॉर्म आया है उसमें जो सब इंस्पेक्टर का पोस्ट है उसमें मैथ और रीजनिंग से पैंतालीस क्वेश्चन पूछे जाने हैं, जिनमें रीजनिंग से पंद्रह क्वेश्चन पूछे जाएंगे और आपके जो भी मैथ है उससे आपके तीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो हम बात करने वाले हैं कि प्रीवियस ईयर्स में इंस्पेक्टर के एग्ज़ाम में, में किस प्रकार के रीजनिंग से प्रश्न आए थे उन सभी क्वेश्चनों को इसमें देखेंगे और मैथ से किस प्रकार के क्वेश्चन आए थे, उनका क्या पैटर्न रहा था। तो हम इस प्रीवियस ओल्ड क्वेश्चन के माध्यम से समझने की कोशिश करेंगे कि हमारा तैयारी का लेवल क्या होना चाहिए और किस प्रकार के एग्जामिनर द्वारा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन जो प्रीवियस ईयर्स में आया हुआ था कि मानसिक योग्यता से, जिसमें रीजनिंग का है, इसमें इकहत्तर का, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा इसके बारे में हम जानकारी प्राप्त करते हैं। इसका प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा अंक अन्य से भिन्न है। इस चार अंकों में आपको दिया हुआ है और इसके राइट आंसर की हम बात करेंगे तो इसमें राइट एक सौ पंद्रह होगा। तो इस प्रकार से कौन सा अंक भिन्न है, इस प्रकार के नंबर जो डिफरेंट फ्रॉम अदर्स जो आते हैं उस प्रकार से नंबर सिस्टम में जो मानसिक योग्यता में आता है तो उन्हें भी आप अच्छे से पढ़ें, क्योंकि इस प्रकार के क्वेश्चन पूछा जा रहा है। जिसमें आप वीडियो को रोक कर भी देख सकते हैं कि किस प्रकार से यह अंक लिया गया है। नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं इसका दूसरे क्वेश्चन की। दूसरे क्वेश्चन में दिया है कि यदि भाग को से तात्पर्य प्लस है और गुणा का तात्पर्य माइनस है, जोड़ का तात्पर्य गुणा है और माइनस का तात्पर्य भाग है, तो इस प्रकार के संख्याओं को बताइए। तो इस प्रकार के क्वेश्चन भी हर एग्जाम में पूछे जाते हैं, चाहे आपका किसी भी सब इंस्पेक्टर एग्जाम हो या फूड इंस्पेक्टर हो या आरआई इंस्पेक्टर हो, सबका लेवल Vyapam के द्वारा एक ही होता है। अभी पटवारी वगैरह का भी एग्जाम आने वाले हैं, तो इस एग्ज़ाम के माध्यम से इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो आप कुछ इस प्रकार से गेस कर सकते हैं कि आने वाले एग्जाम में किस प्रकार के क्वेश्चन हमसे पूछा जाएगा। सिलेबस सेम होने के कारण जो भी तथ्य प्रीवियस में पूछे गए हैं उनसे रिलेटेड क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं या कई क्वेश्चन तो रिपीटेड होते हैं, जिस प्रकार से आपको बताया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम बात करने वाले हैं। वीडियो का आप अंत तक बने रहिएगा। वीडियो को प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा, बहुत मेहनत लगता है वीडियो बनाने में। आपका एक लाइक शेयर सब्सक्राइब ही हमारा हेल्प होगा। चलिए नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं तिहत्तरवें क्वेश्चन की ओर। तिहत्तरवां जो क्वेश्चन है उसमें दिया गया है निम्नलिखित अनुक्रम में अगला पद क्या होगा। और इसके अगर डिटेल वीडियो के हम श्रृंखला एक ला रहे हैं, नेक्स्ट वीडियो से हम डिटेल सभी मैथ के भी क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे कि किस प्रकार से मैथ और रीजनिंग के क्वेश्चनों को हल कर सकते हैं। अभी मैं प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चनों को केवल एनालिसिस करेंगे कि किस प्रकार से प्रीवियस ईयर्स में क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो तिहत्तरवें क्वेश्चन के रूप में हम बात करेंगे। इसमें दिया गया है कि अगला अनु पद क्या होगा। तो इस प्रकार से रीजनिंग का एक महत्वपूर्ण यह टॉपिक होता है, अनुक्रम में दिया रहता है और उसके अगला पद हमें ज्ञात करना होता है। तो इस जैसे कि इस वीडियो को आप रोक कर इसे बना सकते हैं, मैं आपको इसमें बाद में आंसर बताऊंगा। तो चलिए मैं बता रहा हूं, इसका राइट आंसर हो जाएगी ए नंबर, यानी कि इक्यानवे हो जाएगा। तो इस प्रकार से इस वीडियो को रोक कर भी आप देख सकते हैं और बना कर देख सकते हैं कि प्रीवियस इसके जो क्वेश्चन आए हैं हम उनको बना पा रहे हैं या नहीं बना पा रहे हैं। इस वीडियो में मैथ का भी क्वेश्चन हम लाए हुए हैं, तो प्लीज़ आप अंत तक बने रहिएगा और अपने फ्रेंड को भी इसे शेयर सब्सक्राइब कराइएगा। चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं चौहत्तरवें जो एग्जाम चौहत्तरवें जो है इसका क्वेश्चन वो आया हुआ है कि कौन सा क्षेत्र युवा शिक्षित बेरोजगार वाले व्यक्तियों को दर्शाता है। तो इस टाइप्स के क्वेश्चन हर एग्जाम में पूछा जा रहा है, तो आपको इस टाइप के क्वेश्चन को प्रैक्टिस करना है और इस वीडियो को रोककर आपको बनाकर देखना है कि किस प्रकार से हम बना पा रहे हैं या नहीं है। इससे लगभग एक क्वेश्चन जरूर आता है हर एग्जाम में। तो इसमें दिया गया है कि कौन सा क्षेत्र युवा शिक्षित बेरोजगार वाले व्यक्तियों को दर्शाता है, तो इसमें स्पष्ट हो रहा है इसका राइट आंसर ये हो जाएगा, यानी कि एक व्यक्ति जो है जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ये, यानी कि एक व्यक्ति जो है युवा शिक्षित है बेरोजगार वाले व्यक्तियों को दर्शाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम बढ़ रहे हैं। लुप्त पद ज्ञात करो, इसमें आया हुआ है लुप्त पद ज्ञात करो, इसका राइट आंसर आपको बताना है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। इस प्रकार के टॉपिक को जैसे मिसिंग टर्म के नाम से भी हम जानते हैं लुप्त पद, तो आप इसको आसानी से देख लीजिए और इस टाइप के जो भी टॉपिक्स है उसको रिवीजन कीजिए बार बार। और मेरे इस चैनल में भी कई प्रकार के टेस्ट सीरीज, अ, Mandi Inspector से आपको उपलब्ध होंगे, तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा, तो आपको नेक्स्ट जो वीडियो आएगा उसका नोटिफिकेशन भी आपको प्राप्त होगा। जैसा कि यहाँ पर दिया गया है पचहत्तर क्वेश्चन में कि लुप्त पद ज्ञात करना है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका सी नंबर एटीन जी थर्टीन। जिस प्रकार से इस वीडियो को रोक कर भी आप अच्छे से देख सकते हैं किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे गए हैं। निम्नलिखित अनुक्रम में अलग गलत पद ज्ञात करो, इसमें दिया गया है। तो इस प्रकार के भी अनुक्रम में आपको Vyapam के द्वारा एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं, जो कि प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन में इस प्रकार से आया हुआ है। तो एक, यह एक क्वेश्चन जो होता है वह श्रृंखलाबद्ध क्वेश्चन होते हैं और इस प्रकार के क्वेश्चनों को आप आसानी से बना सकते हैं। तो इसका राइट आंसर मैं आपको बता रहा हूँ, आप इस वीडियो को रोक कर इसे बनाएंगे, निश्चित रूप से आप सफल होंगे। इसका राइट आंसर बी नंबर होगा। इनका छब्बीस जो अगला जो गलत पद है इसमें छब्बीस इसमें गलत पद है, इसका राइट आंसर क्या होगा आप इसे सॉल्व करके हमें कमेंट में बताएंगे। और जो भी आपका कुछ प्रश्न होगा वह हमें कमेंट में कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि निम्नलिखित में से कितने नए शिक्षित हैं न खिलाड़ी पुरुष परंतु पुरुष व दुकानदार हैं। इसमें आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कितने न शिक्षित हैं न खिलाड़ी परंतु पुरुष व दुकानदार हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर, यानी कि बारह यहाँ पर दिया गया है आपको। ये जो हैं ये तो दुकानदार हैं और पुरुष भी हैं, बट यह शिक्षित और क्या करते हैं न खिलाड़ी नहीं है, खिलाड़ी नहीं है और शिक्षित भी नहीं है। तो इस प्रकार से क्वेश्चनों को आप देखिएगा, इस प्रकार के क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं।
चलिए नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं निम्नलिखित चार चित्रों में से कौन सा चित्र टेनिस खिलाड़ी, क्रिकेट खिलाड़ी व छात्रों के मध्य संबंधों को सही से दर्शाता है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन भी सेलुलिज्म क्वेश्चन के अंतर्गत आते हैं। तो इस टॉपिक को भी आप जरूर कवर करेंगे और टेस्ट सीरीज को अवश्य लगाएंगे। चलिए इसका आंसर मैं आपको बता रहा हूँ, आप इसको क्वेश्चन को सॉल्व भी करेंगे और वीडियो को रोक रोक कर भी आप देख सकते हैं। एक तरीका ये हो सकता है, एक बार सभी क्वेश्चनों को देख लिए और अपने जो भी हमारा सिलेबस है, टॉपिक्स है, उसके आधार पर भी हम पढ़ते चलेंगे। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर, यानी तीनों संबंधित है। जो टेनिस है ये खिलाड़ी है, क्रिकेट खिलाड़ी है और छात्र। तो इस प्रकार से इसका राइट आंसर हो जाएगा 78 का बी नंबर। यहाँ पर देखिए इस प्रकार से क्वेश्चन को इंडिकेट करके दिया रहता है। 79 का जो क्वेश्चन है इसमें दिया है कि यदि कैट को 25, गेट को 33 और डॉग को 27 लिख सकते हैं हो तो उसी प्रकार ए डब्ल्यू ई को क्या लिखा जा सकता है। तो इस प्रकार के क्वेश्चनों को भी आप देखेंगे, क्योंकि इस प्रकार के क्वेश्चन हर एग्जाम में अभी पूछे जा रहे हैं। और इसका राइट आंसर मैं आपको बता रहा हूँ 79 का। 79 का आप बताएंगे, इसका आंसर आप हल करके बताएंगे, कमेंट में मेरे को बताएंगे इसका आंसर क्या होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को और हम पढ़ रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित चित्रों में घनों की संख्या की गणना करो। इसमें आपको दिया हुआ है इस प्रकार से, तो इसका राइट आंसर हम आपको बता रहे हैं इस प्रकार से गणना करने के लिए आता है। तो इस प्रकार के क्वेश्चनों से भी आप थोड़ा देखते चलेंगे। इसका राइट आंसर हो जाएगा 80 का बी नंबर राइट होगा, इसका 87 आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है निम्नलिखित चित्र में लुप्त पद ज्ञात कीजिए। हर एग्जाम में इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इस वीडियो को आप रोकिएगा और रोक के इसके बाद आप ज्ञात करने की कोशिश करेंगे कि इस प्रकार से इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। चलिए मैं इसका राइट आंसर बता रहा हूँ। इसका राइट आंसर बी नंबर होगा, यानी कि खाली स्थान पर 4 नंबर इसका आएगा। चलिए नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं चित्रों की निम्नलिखित अनुक्रम में अगला चित्र कौन सा होगा। तो इस प्रकार से आप देख पा रहे हैं कि चित्रों से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इस टॉपिक को भी आप जरूर कवर करेंगे, इससे भी आपके प्रश्न बनेंगे, जो कि इसमें Vyapam द्वारा विलोपित किया गया है क्वेश्चन। तो इसका राइट आंसर आपको ढूंढना है किस प्रकार से होगा, इसका Vyapam द्वारा विलोपित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है डाइस से। तो इस प्रकार से जो पासे होते हैं उससे एक क्वेश्चन पूछा जाता है, जैसे इसमें दिया गया है 83 का कि डाइस की निम्नलिखित स्थिति में 5 के विपरीत कौन सा अंक होगा। तो निश्चित रूप से आपको पासे से संबंधित क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो आप जो भी एग्जाम दे रहे हैं उसमें मैथ का एक क्वेश्चन जो होता है पासे से जरूर पूछे जाते हैं और इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर, यानी इसका 2 हो जाएगा। वीडियो को रोकेंगे, यदि आपने कहीं पर पढ़ा होगा तो इसको टेस्ट सीरीज के रूप में भी ले सकते हैं। आप वीडियो को रोक रोक कर देख सकते हैं कि किस प्रकार के क्वेश्चन दिए गए हैं और हम उसे कैसे सॉल्व कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से भिन्न का चयन करना है आपको, तो इसमें से भिन्न कौन है इसमें से चयन करना है। 84 का इसका राइट आंसर सी नंबर होगा।
M C M Q, इन सभी में एक संबंध है, जबकि एम क्यू जो है विपरीत है। तो इस प्रकार की चीज़ें भी आप लगा सकते हैं। तो इसका राइट आंसर जो मैंने बताया था, इसी प्रकार के क्वेश्चन हमेशा बार बार पूछे जा रहे हैं, आप इसका भी ध्यान रखेंगे। चित्र में कितने त्रिभुज बताए गए हैं, पच्चीसवां क्वेश्चन इस प्रकार के पूछा गया है, तो इस प्रकार के क्वेश्चन से भी आप लगाते चलेंगे कि इस चित्र में कितने त्रिभुज हैं, कितने चतुर्भुज हैं, कितने वर्ग हैं। इस प्रकार के क्वेश्चन एक क्वेश्चन बनता है। राइट आंसर मैं आपको बता दे रहा हूँ, आप इसे भी अच्छे से देखते चलेंगे। चलिए नेक्स्ट है, इसका जो है राइट आंसर है सी नंबर इसका राइट आंसर होगा, यानी कि 19 त्रिभुज इसमें बनेंगे। आप लोग यदि अच्छे से रीजनिंग को किया होगा तो त्रिभुज कैसे गणना की जाती है इसके बारे में भी हम नेक्स्ट वीडियो में बना कर लाएंगे, और आप इस प्रकार के ध्यान रखते हुए अपने क्वेश्चन की तैयारी कीजिए। मैथ से देखिए, इसमें प्रीवियस ईयर्स में इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे गए हैं, जैसा कि आप लोग को सिलेबस में दिया गया है कि जो भी चक्रवृद्धि ब्याज है, साधारण ब्याज है, तो उससे एक संबंधित एक क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। तो उसमें प्रीवियस ईयर्स में पहला क्वेश्चन ये पूछा गया था कि कोई धन दो वर्ष के लिए चक्रवृद्धि ब्याज पर छः सौ तिहत्तर तथा तीन वर्ष के लिए चक्रवृद्धि ब्याज पर सात सौ चौदह हो जाता है, तब दर प्रतिशत प्रतिवर्ष है, लगभग आपको इसको ज्ञात करना है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन को आप जरूर सॉल्व करेंगे। मैं इसका कुछ सेकेंड बाद आंसर आपको बता दे रहा हूँ, इसका आंसर क्या होगा। वीडियो को रोक कर भी आप इसे सॉल्व कर सकते हैं कि प्रीवियस इसमें इस प्रकार के क्वेश्चन आ रहे हैं, नेक्स्ट ईयर भी इसी प्रकार के क्वेश्चन आएंगे, मात्र इसमें जो अंक दिया हुआ है अंक बदल दिए जाते हैं। तो इस प्रकार के लगातार देखा गया है। इसका राइट आंसर बी नंबर होगा, यानी कि सिक्स से वन बाई फोर परसेंट होगा। नेक्स्ट बात करने वाले हैं फोर्टी टू में इस प्रकार क्वेश्चन आता है कि किसी का मान दिया रहता है, जैसे K plus one by A equal to root three, तो A cube plus one by A cube का मान ज्ञात करना है। तो इस प्रकार के मान आपको दिए रहते हैं, या हो सकता है कि A square plus one by A square है, इस प्रकार के चेंज कर दिया जाएगा और अंक को परिवर्तित कर दिया जाएगा मात्र। और इस प्रकार के क्वेश्चनों को आपको बनाकर प्रैक्टिस करते रहना चाहिए। इसी प्रकार के रिलेटेड जो टॉपिक्स है उस टॉपिक को भी पढ़ते रहना चाहिए। इसका राइट इस प्रकार से सैंतालीसवें क्वेश्चन को है, ओ डी ए तथा ओ एफ त्रिभुज के तीन भुजाओं पर लंबवत विभाजन है, तो कोण बी ए सी तथा कोण बी ओ सी के बीच का संबंध है। इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसका राइट आंसर मैं आपको बता दे रहा हूँ। तो सैंतालीसवां का राइट आंसर जो होगा इसका डी नंबर राइट होगा, यानी कि कोण B O C equal to two कोण बी ए सी आता है। नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं अड़तालीसवें क्वेश्चन को, और पाँच परसेंट साधारण ब्याज की दर से छियालीस सौ बीस और पाँच वर्षों में अदा करने के लिए कितनी वार्षिक किस्त चुकानी पड़ेगी। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, अड़तालीसवें को हम बताने की कोशिश करते हैं। तो अड़तालीसवां का इसका राइट आंसर डी नंबर होगा, यानी कि दस सौ पचास। तो इस प्रकार से क्वेश्चन को भी आप आसानी से देखते चलेंगे। साधारण ब्याज के क्वेश्चन या चक्रवृद्धि ब्याज के क्वेश्चन, इस प्रकार के क्वेश्चन बार बार पूछे जा रहे हैं।
नेक्स्ट इस प्रकार से क्वेश्चन आता है कि एक कक्षा में 50 छात्रों का औसत अंक 15 है, 5 छात्रों का औसत अंक 15.25% था जो कि कक्षा छोड़कर चले गए तथा 4 छात्र जिनके क्रमशः 13, 11 और 10.5 और 9.75 थे तो नए आ गए, तब कक्षा में छात्रों के वर्तमान औसत क्या होगा। तो औसत से क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आप इस क्वेश्चन को देखकर ये गेस कर सकते हैं कि इससे संबंधित भी एक क्वेश्चन आपको जरूर एग्जाम में देखने को मिलेगा। तो इसका राइट आंसर सी नंबर हो गया, यानी कि 14.65% होगा। तो औसत जो टॉपिक्स उसको भी अच्छे से पढ़ेंगे। नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं एक्स के किस मान के लिए 10 का पावर पच्चीस माइनस सेवन तथा 10 का पावर चौबीस प्लस एक्स का अंतर 3 से विभाजित कीजिए। तो इस प्रकार से जो चर अचर के जो होते हैं इस प्रकार के क्वेश्चन पूछा जाता है और इसके राइट आंसर की हम बात करें तो इसका राइट आंसर 2 हो जाएगा, तो आप इसे भी देखेंगे। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि एक खगोल बेलन के दो सिरों के बंद हैं, यदि बेलन के आधार की त्रिज्या बेलन की ऊंचाई की आधी हो जाए तथा बेलन का पूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल 924 इकाई हो तो बेलन की ऊंचाई क्या होगी। तो इक्यावन का इसका राइट आंसर जो है इसका मैं आपको बता दे रहा हूँ। इसको इस प्रकार से बेलन से भी एक क्वेश्चन और त्रिज्या वगैरह से भी एक क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके, तो इस प्रकार के एक क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। तो इसका राइट आंसर आपको मैं बता दे रहा हूँ, इसका राइट आंसर ए नंबर होगा। तो इस प्रकार के क्वेश्चनों को भी आप अच्छे से बनाते चलेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को और हम चल रहे हैं। इस प्रकार से बावनवें क्वेश्चन की ओर हम देखते हैं, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बावनवें क्वेश्चन का। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 52 का बी माइनस हो जाएगा। तो इस प्रकार से आपको मान निकालने के लिए भी दिए रहते हैं, तो इस प्रकार के क्वेश्चनों को आप आसानी से देख सकते हैं। यदि x square minus three x plus two x का power four minus a x square plus b equal zero का एक गुणन खंड है तो ए और बी के मान क्या होंगे। 53 में इस प्रकार के क्वेश्चन तो मान ज्ञात करने के लिए आपको आते हैं, तो इस टॉपिक्स को भी आप अच्छे से ध्यान देखेंगे और इस वीडियो को आप रोक रोक कर इसे आप बना सकते हैं, टेस्ट रूप में अपने को ले सकते हैं कि हमसे बन पा रहा है या नहीं बन पा रहा है, क्योंकि मैं 2 से 3 सेकेंड बाद इसका आंसर सभी एग्जाम सभी प्रश्न का दिया हूँ। तो इसका राइट आंसर आपको हो जाएगा बी नंबर, यानी कि 5 और 4 होगा। दो धन पूर्णांकों का योग 52 है तथा उनका लघुत्तम समापवर्त्य 168 है, तब संख्याएं क्या होगी। 54 का इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार से पूर्णांक लघुत्तम समापवर्तक और महत्तम समापवर्तक से एक दो क्वेश्चन बराबर पूछे जा रहे हैं, आपको नेक्स्ट एग्जाम में भी इस प्रकार के क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 54 का डी नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि 24 और 28। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम बात करते हैं। 55 में एक वर्ग ए बी सी डी के चारों ओर एक वृत्त खींचा गया है तथा उसमें से किसी एक छायादार भाग का क्षेत्रफल 8/7 है, तो वृत्त की त्रिज्या क्या होगी। 55 का इसका राइट आंसर आपको बताना है। तो इस प्रकार से त्रिज्या, अ, इसमें ज्ञात करना था, क्षेत्रफल 8/7 दिया हुआ है तो वृत्त की त्रिज्या। तो वृत्त से संबंधित एक क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, जैसे कि आर आई वगैरह हो गया या फूड इंस्पेक्टर या जो भी इंस्पेक्टर ग्रेड की जो भी एग्जाम है उसमें इस प्रकार से वृत्त से, चतुर्भुज से और गोले से भी एक आध क्वेश्चन सिंपल क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो थोड़ा सा भी आप इसे ध्यान दे देंगे तो निश्चित रूप से इस प्रकार से बहुत ही आसान क्वेश्चन होता है। इस वीडियो को रोक कर आप बना सकते हैं। इसका आंसर मैं अभी तुरंत एक दो सेकेंड में बता रहा हूँ। 55 का इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर, इनमें से कोई नहीं, उपयुक्त में से कोई नहीं।
नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं इस प्रकार से अंतर्वृत्त की त्रिज्या क्या होगी। तो इस प्रकार से वृत्त की से क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। तो वृत्त का क्वेश्चन दो तीन क्वेश्चन आपसे बन जाएंगे और ये बहुत आसान क्वेश्चन होते हैं। थोड़ा सा फार्मूले आपको याद होंगे तो निश्चित रूप से ये सिंपल होते हैं। इसका आंसर मैं बता रहा हूँ, इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर, यानी 2.0 सेंटीमीटर होगा। नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं पी के उन मानों का समूह क्या है जिनके लिए समीकरण दिए रहते हैं, समीकरण का मान ज्ञात करने के लिए आपको आता है। तो 57 का इसका राइट आंसर हो जाएगा 0 1 हो जाएगा। नेक्स्ट इसमें क्वेश्चन है, माना कि एक्स वाई तथा इक्वल टू एक्स और वाई का लघुत्तम समापवर्तक तथा X Y equal to X और वाई का महत्तम समापवर्तक है। यदि इस प्रकार के जो भी क्वेश्चन है ट्वेल्थ लेवल के क्वेश्चन में इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो इसे भी आप देख लेंगे एक बार। इस प्रकार के थोड़ा सा हाई लेवल के क्वेश्चन भी आपको देखने को मिलेंगे जो कि आर एस अग्रवाल के बुक में आपको मिल जाएंगे। तो इस प्रकार के क्वेश्चन भी आप देख लेंगे तो एक दो क्वेश्चन आपकी आसानी से बन सकते हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर, यानी कि 36। नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं 59 का, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 59 का। इस प्रकार से मान ज्ञात करने के लिए आपको दिए रहते हैं। हो सकता है कि यह क्वेश्चन नहीं आए, पर इसी प्रकार से अंक बदलकर आपको नेक्स्ट क्वेश्चन दिए जाएंगे और आपको इस प्रकार के क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलेंगे। तो इस प्रकार के क्वेश्चन जो भी हैं, जो भी आपको सॉल्यूशन में या सॉल्व पेपर में आपको देखने को मिलते हैं, उन सभी क्वेश्चनों को आप लगाते चलेंगे। इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर, यानी कि 10 का पावर जो है रूट थ्री फोर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक थैले से रुपये एक पचास पैसे तथा पच्चीस पैसे के सिक्कों का अनुपात पाँच अनुपात छः अनुपात सात है। यदि उनका मूल्य 117 हो तो 50 पैसे के सिक्कों की संख्या या 25 पैसे के सिक्कों की संख्या के योग विभाजित नहीं होगा। तो इस प्रकार के जो पैसे से संबंधित क्वेश्चन रहता है तो हर एग्जाम में आ रहा है, आप इसे भी रिपीट करेंगे और रिवीजन करेंगे। इसका राइट आंसर मैं बता रहा हूँ, इसका राइट आंसर बी नंबर होगा 7 द्वारा। ठीक है, एक दूध विक्रेता जो रुपए है प्रति लीटर के भाव से दूध खरीदता है और उसमें दूध की मात्रा वन बटे फोर पानी मिलाकर मिश्रण को क्रय मूल्य पर बेच देता है, तब उसका लाभ प्रतिशत क्या होगा? 61 का इसका राइट आंसर हो जाएगा। लाभ प्रतिशत से क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं, 25%। ठीक है, तो इस प्रकार के क्वेश्चन में आपको देखने को मिल रहा है। एक मोटर बोट उत्तर की दिशा में 25 किलोमीटर प्रति घंटे की दर रफ्तार से बढ़ रहा है तथा उस क्षेत्र में पानी का वेग दक्षिण की दिशा, दक्षिण के 60 डिग्री पूर्व की दिशा में 10 किलोमीटर प्रति घंटा है, तो बोट का परिणामी वेग क्या होगा? तो इसका प्रकार के क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं एग्जाम में। इस प्रकार से मोटर का जो भी पानी का दिशा, इस प्रकार से क्वेश्चन, इसका राइट आंसर मैं आपको बता रहा हूं, आप इसे वीडियो को रोक कर भी देख सकते हैं और सॉल्व कर सकते हैं। इसका राइट आंसर सी नंबर होगा 22 किलोमीटर प्रति घंटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी गांव में प्रत्येक 5 पुरुषों के लिए 4 महिलाएं हैं तथा प्रत्येक 5 बच्चों के लिए 2 पुरुष हैं। यदि महिलाओं की संख्या चार छः सौ अड़तालीस है तो गांव की जनसंख्या क्या होगा? तो इस प्रकार की जनसंख्या से संबंधित भी एक क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। इसका राइट आंसर आपको मैं बता दे रहा हूँ, इसका राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर, यानी कि 3483। इस प्रकार के एक मान दिया रहता है, इस प्रकार के भिन्न दिया रहता है, इसके मान ज्ञात करना होगा। एक बटे दो और एक बटे तीन का अर्थ क्या होता है, इसके अर्थ को जानिए और इस प्रकार के मान को ज्ञात कीजिए। बहुत ही आसान शब्दों में इसे बनाया जा सकता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस प्रकार के दिए रहते हैं, इसका मान ज्ञात करने के लिए दिया रहता है, जो कि टेंथ का बुक में आपको इस प्रकार के सिलेबस में मिल जाएंगे, या जो आर एस अग्रवाल के बुक है उसमें भी आपको इस प्रकार के क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। पैंसठ का राइट आंसर हो जाएगा टू नंबर। बहुत ही फेमस क्वेश्चन है Vyapam का, इस प्रकार के क्वेश्चन रिपीटेड क्वेश्चन होते हैं, थोड़ी सी इसमें अंकों का हेर फेर करा जा सकता है, इस प्रकार क्वेश्चन पूछे जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है छियासठ में, यदि एक्स, एक्स के ठीक नीचे महत्तम पूर्णांक को प्रदर्शित करता है तो एक्स उसके भिन्नात्मक मान को यदि एक्स के पावर थ्री तथा एक्स के स्क्वायर का योग माइनस सेवन नाइन वन है तो एक्स का मान ज्ञात कीजिए। यह ट्वेल्थ लेवल का क्वेश्चन है और इस प्रकार के क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। इसका राइट आंसर डी नंबर होगा। तो इसी प्रकार के नए नए वीडियो के लिए हमारे इस चैनल को आप लाइक शेयर सब्सक्राइब कर सकते हैं। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो में। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है थर्टी सिक्सटी सेवन में, इस प्रकार के अल्फा और बीटा का समीकरण आपको दिए रहते हैं। इस प्रकार के क्वेश्चन है, समीकरण से ही मान पूछ लिया है और ये क्वेश्चन ट्वेल्थ बुक से लिया गया है। एलेवेंथ बुक में भी इस प्रकार के क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे, तो आप इसे पढ़ेंगे और आर एस अग्रवाल में तो मिल ही जाएंगे इस प्रकार के क्वेश्चन। इसका राइट आंसर बी नंबर होगा। आप इसी प्रकार के हमारे नए वीडियो के देखने के लिए प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और हमारे टेलीग्राम ग्रुप MK KNOWLEDGE GROUP को भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर आपको करंट अफेयर से संबंधित PDF वगैरह डेली करंट अफेयर अपलोड किए जाते हैं और हमारे जो जनरल इंग्लिश के जो भी सिनोनिम एंटोनिम्स के क्वेश्चन बनते हैं उन सभी क्वेश्चनों को हमारे टेलीग्राम ग्रुप MK KNOWLEDGE GROUP को टेलीग्राम में आप सर्च करेंगे या उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है MK KNOWLEDGE GROUP में, तो निश्चित रूप से आप वहां पर ज्वाइनिंग होकर बेनिफिट प्राप्त कर सकते हैं। मिलते हैं फिर किसी नए वीडियो में। थैंक यू वेरी मच। जय हिंद, जय भारत।